हेलो एवरीवन, मैं हूं अनीस और आप देख रहे हो Marvellous Education. आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं Maxima और Minima के बारे में। ये जो है हमारा बेसिक मैथ सीरीज का तीसरा नंबर पार्ट है। इसके पहले मैंने दो सीरीज बना चुका है जिसमें मैंने डिफरेंशिएशन के बहुत सारे रूल्स रेगुलेशन सिखा दिए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ऊपर जाके सर्च करना है basic maths by Marvellous Education, वो वीडियो सामने आ जाएगा, फटाफट उसे देख लेना। उसके बाद ये वीडियो समझने में बहुत आसानी हो जाएगा तुम्हारे लिए। ये जो है एक्चुअल में Maxima और Minima Physics के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला टॉपिक है, इसलिए इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझना तुम्हारे लिए बहुत ज़रूरी है। अब तो आप हम चाहो तो हमारे वीडियो को देखकर साथ में हमारे Website पे जाकर मॉड्यूल्स भी प्रैक्टिस कर सकते हो, जिसका डिस्क्रिप्शन में मैंने नीचे लिंक पे दे दिया है। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते चलो स्टार्ट करता हूँ आज का ये वाला वीडियो। जैसा कि मैंने अभी अभी डिस्कस किया कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं Maxima और Minima के बारे में, तो ध्यान से सुनना। Maxima और Minima को मैं सबसे पहले ग्राफ से समझाता हूं कि Maxima किसको बोलते हैं और Minima किसको बोलते हैं। जैसे मान लो मैं एक ग्राफ ड्रॉ करता हूं छोटा सा, इस तरीके का, ऐसा मैं ग्राफ ड्रॉ करता हूँ। ये है हमारा वाई एक्सिस और ये है हमारा एक्स एक्सिस। अब मैं इसमें क्या किया, ग्राफ से ड्रॉ किया, कुछ ऐसे जा रहा है, साइन का ग्राफ है। अब मेरे से कोई पूछेगा कि इसमें ये बता दो मुझे कि Maxima कहाँ है और Minima कहाँ है, तो ये मुझे दिख रहा है कि Maxima यहाँ पे है ए पॉइंट पे और दूसरा Minima इस पॉइंट पे है। मतलब अगर ए पॉइंट पे देखेंगे तो y का वैल्यू जो होगा वो मैक्सिमम होगा। देखो हाईएस्ट वैल्यू यही है। अगर मैं ई बी, बी पॉइंट पे देखूंगा तो सबसे कम वैल्यू यही ले रहा है। ये कहलाता है Maxima और ये कहलाता है Minima। इसको बोलते हैं, इस वाले पॉइंट को बोलते हैं पॉइंट, पॉइंट ऑफ Maxima, और इसे बोलते हैं, इस वाले को बोलते हैं पॉइंट ऑफ Minima। मतलब वो पॉइंट जहां पे मिनिमम वैल्यू तुम्हें मिलने वाला है, एक्स का वो वैल्यू जहां पे वो Maxima मिलेगा उसको बोलेंगे पॉइंट ऑफ Maxima, और जहां पे मिनिमम वैल्यू मिलेगा उसको बोलेंगे पॉइंट ऑफ Minima। अब जैसे देखो, मान लो मुझे Maxima और Minima, Minima निकालना है, तो एक चीज़ हम देखने की कोशिश करते हैं कि अगर सोचो कि मुझे अगर स्लोप निकालना हो तो स्लोप निकालने के लिए हम लोग क्या निकालते थे, तो स्लोप निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता था d y by d x. Slope निकालने के लिए क्या होता था, d y by d x. अगर मान लो इस पॉइंट पे मैं स्लोप निकालना चाहूँ तो ये स्लोप मतलब d y by d x, मतलब डिफरेंशिएशन उस पॉइंट पे निकालना। अच्छा, d y by d x मैं निकालूं, यहाँ पर d y by d x, तो ये लाइन का एक स्लोप निकल के आएगा, इस वाली लाइन का। तो यहाँ पे जो स्लोप आएगा इसको कह सकते हैं ये किसके बराबर होता था, tan थीटा के बराबर। अच्छा, tan थीटा ये बताओ, ये जो है लाइन अगर नीचे की तरफ शिफ्ट करूं और एक्स एक्सिस से एंगल बनता हुआ देखो तो कितना एंगल बन रहा है, थीटा का वैल्यू जो यहाँ पे मुझे दिख रहा है वो जीरो डिग्री दिख रहा है। अच्छा, थीटा का वैल्यू जीरो, तो tan थीटा कितना, जीरो, tan जीरो, इसका मतलब d y by d x भी कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए।
देखो यहाँ पे अगर हम चाहें Maxima पे, तो अगर मैं dy by D x निकालूं इस पूरे कर्व का तो मुझे कितना मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा। वैसे ही अगर मैं इस वाले पॉइंट पे भी dy by D x निकालूं, यानी कि इसका स्लोप निकालूं, तब भी मुझे क्या मिलेगा, यहाँ पे भी dy by D x निकल जाए, निकाल के लाऊंगा मैं तो मुझे ज़ीरो ही मिलने वाला है। तो अब ये dy by D x के आधार पे, मतलब डिफ्रेंशिएशन निकालूं तो इसके आधार पे मैं चाहूँ तो Maxima और Minima निकालने का कुछ स्टेप्स बना दूंगा मैं, उन स्टेप्स को ध्यान से सुनना, उसी पे सवाल सारे के सारे बनेंगे। ये तो हुआ पूरा थियरी जिस जो मैंने तुम्हें समझाया कि ये चीज़ें होता है Maxima, ये होता है Minima, ये होता है पॉइंट ऑफ Maxima, ये होता है पॉइंट ऑफ Minima। अब हम लोग समझते हैं कि इसको निकालेंगे कैसे। तो स्टेप्स थोड़ा ध्यान से देखना है, स्टेप्स देखना है। सबसे पहले क्या करना है, पहला स्टेप में dy by D x निकाल लो, find dy by d x, उस वाले फंक्शन का dy by D x निकाल दो और इक्वल टू कर दो ज़ीरो, इक्वल टू इसे कर दो किसके, ज़ीरो के। और dy by D x को इक्वल टू ज़ीरो कर, करने के बाद फिर सेकेंड स्टेप में क्या करो, at dy by d x is equals to zero find x, x का वैल्यू आएगा। ये हो सकता है इसका संख्या एक वैल्यू भी आ जाए, हो सकता है इसका वैल्यू दो को आ जाए, हो सकता है इसका वैल्यू तीन को आ जाए। जितना आएगा उतना point of Maxima point of Minima होगा। यही बताएगा कि तुम्हारा point of Maxima point of Minima कौन कौन है। अब ये जो पॉइंट्स आएगा, मान लो एक पॉइंट कुछ ना कुछ आया, एक्स का वैल्यू एक दूसरा आया होगा, एक तीसरा आया होगा वैल्यू, इन सारे वैल्यूज पे अब मुझे क्या करना है, चेक करना है कि हमारा वो जो पॉइंट है वो Maxima है, क्योंकि Maxima पे भी dy by D x zero ही होता है और Minima पे भी dy by D x zero ही होता है। तो dy by D x निकालने के बाद जो तीनों पॉइंट आया उन तीनों पॉइंट को चेक करना है। चेक कैसे करना है, तो ये जो dy by D x निकालो इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दो। तो dy by D x को डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर निकालना है, मतलब सेकेंड टाइम डिफ्रेंशिएट करना है और इसे डिफ्रेंशिएट करके इसका वैल्यू हमें निकालना है। अगर सेकेंड टाइम डिफ्रेंशिएट कर दो ये चेक करने के लिए, find out d square y upon में डी एक्स स्क्वायर, ये पहला स्टेप रहेगा चेक करने के लिए। और दूसरा स्टेप रहेगा कि put the values one two three, ये तीनों का वैल्यू जो है वो इसमें पुट करो कि इसमें डी स्क्वायर वाई अपॉन में in d square y upon में डी एक्स स्क्वायर में इसे पुट कर देना। जैसे वो पुट करोगे तो वो दो तरह का वैल्यू दे सकता है, हो सकता है कि वो पॉजिटिव आ जाए, हो सकता है वो निगेटिव वैल्यू आ जाए। अगर वो वैल्यू पॉजिटिव आता है तो वो उस इसे कहेंगे पॉइंट ऑफ Minima, अगर ये निगेटिव आ रहा है तो ये हो जाएगा पॉइंट ऑफ Maxima. यही चेक करने का तरीका है। अब ये मुझे पता चलेगा कि पॉइंट ऑफ Maxima कौन है, पॉइंट ऑफ मिनिमा कौन है। अगर point of Maxima, point of minima इन तीनों में से निकल के आ जाएगा, मान लो मैंने वन का वैल्यू, अ, वन, वन पर चेक किया तो वन पर चेक करने के बाद मुझे पता चला कि वो पॉइंट ऑफ मिनिमा है। अगर वन पे मुझे पॉइंट ऑफ मिनिमा मिला तो इस वैल्यू को वापस से जा करके इस वाले फंक्शन में पुट कर दो जो फंक्शन स्टार्टिंग में मिला होगा। और उसमें देखो Maxima कैसे निकालना होगा, Maxima फॉर Maxima और मिनिमा, फॉर Maxima और minima put the values, put the values in ये वाले में y के फंक्शन में पुट कर दो। अब y में जैसे पुट करोगे तो वो वैल्यू निकल के आ जाएगा। अब मैं थोड़ा लाइव करके दिखाता हूँ कि कैसे इसको हम लोग कर सकते हैं। इसको स्क्रीनशॉट ले लेना है, कॉपी में नोट कर लेना है, क्योंकि अब मैं थोड़ा एक्सप्लेन करने वाला हूँ एग्जाम्पल दे करके कैसे ये सारे स्टेप फॉलो करके हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। जैसे देखो, अब देखो मैं तुम्हारे लिए एक बहुत ही प्यारा सा सवाल लेकर आ गया हूँ जिसे सॉल्व करने के बाद तुम्हें बहुत अच्छे से समझा पाऊंगा कि क्या हो, कैसे हम लोग इस क्वेश्चन का Maxima या मिनिमा निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले ये चेक करते हैं कि ये जो फंक्शन दिया हुआ है इसका डिफरेंशिएशन कहाँ कहाँ जाकर जीरो हो जा रहा है। जहाँ जहाँ जीरो हो रहा होगा वहाँ पे पॉइंट ऑफ Maxima या फिर पॉइंट ऑफ मिनिमा होगा। तो सबसे पहला स्टेप क्या करना था, स्टेप वन में d y by d x को जीरो कर देना था। तो सबसे पहले मुझे d y by d x निकालना होगा। D y by d x निकालते हैं तो ये हो जाएगा थ्री, इधर आ जाएगा थ्री एक्स का square divided by three plus में ये कैसा आएगा five into two x divided by two plus में सिक्स। इसका एक्स का एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वन ही आएगा, ठीक है। तो ये टू से टू कैंसिल कर देता हूँ, थ्री से थ्री कैंसिल कर देता हूँ। D y by d x का वैल्यू कितना आ जाएगा, d y by d x आ जाएगा मेरे पास एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स प्लस में सिक्स। इसे मुझे किसके बराबर करना था, d y by d x निकाल के उसे जीरो के बराबर करना था। तो मैं क्या करता हूँ, डी वाई पुटिंग, क्या पुट करना है, d y by d x को जीरो के बराबर पुट करना है, मैं कर देता हूँ। अब देखते हैं d y by d x को अगर जीरो के बराबर पुट करेंगे तो क्या कुछ आएगा, मेरे पास आ जाएगा x square plus five x plus six is equals to zero के बराबर मैं पुट किया तो मुझे दिखा कि यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट करने के बाद x square plus two x plus three x plus six is equals to zero के बराबर मैं पुट कर सकता हूँ। तो मुझे निकला एक्स प्लस टू और इंटू एक्स प्लस थ्री जीरो के बराबर, तो एक्स का value minus two comma minus three आ जाएगा। यहाँ पे ये वैल्यू निकल के मेरे पास आ गया। अब ये दोनों कौन सा पॉइंट हो गया, पॉइंट ऑफ मिनिमा या फिर पॉइंट ऑफ Maxima. इन दोनों पे मुझे जब पॉइंट ऑफ मिनिमा या पॉइंट ऑफ Maxima अगर मैं निकाल लिया तो पॉइंट ऑफ Maxima कौन है, पॉइंट ऑफ मिनिमा कौन है, ये मुझे अब चेक करना है। तो चेक करने के लिए क्या कर लेता हूं मैं, पहले डी मैं चेक करता हूं आपकी कौन इन दोनों में से, ये दो पॉइंट है, दोनों में से कोई, दोनों जो में से दोनों जो है या तो पॉइंट ऑफ मिनिमा है या फिर पॉइंट ऑफ Maxima, ये मुझे नहीं पता चल पाएगा अभी जब तक मैं इसे चेक ना करूं। चेक करने के लिए मैंने क्या बताया था, इसका डबल डिफरेंशिएशन निकालना है। तो अभी मैं डिफरेंशिएट किया तो ये वाला फंक्शन आया d y by d x का वैल्यू, इसे फिर से एक बार डिफरेंशिएट कर दो तो d y by d x का वैल्यू क्या कुछ आ चुका है अभी मेरे पास, अभी है x square plus five x plus six के बराबर। तो इसे रख देते हैं x square plus five x plus six के बराबर। इसे एक बार और डिफरेंशिएट कर देते हैं d square y upon d x square के बराबर, तो ये मेरे पास आ जाएगा टू एक्स प्लस में फाइव। इसे क्या करना है, इसके अंदर इन दोनों वैल्यूज को चेक करना है, इसे पुट करके कि पॉजिटिव आ रहा है वैल्यू या नेगेटिव आ रहा है। तो माइनस टू को पहले चेक करते हैं, at x is equals to minus two, इसमें क्या होगा डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर, इसका वैल्यू क्या आएगा, इसमें मैं इस माइनस टू को पुट करता हूँ, तो पुट करें two into minus two plus में फाइव, तो टू टू जा minus four, minus four, five में से माइनस फोर गया प्लस में वन। वैसे ही अब दूसरा वाला पॉइंट पे चेक करते हैं। अच्छा ये देखो ये वैल्यू कैसा आया, पॉजिटिव। अगर पॉजिटिव वैल्यू आया तो x is equals to, so x is equals to minus two is point of, ये कौन सा पॉइंट होगा, अगर पॉजिटिव वैल्यू आता है तो पॉइंट ऑफ मिनिमा होता है, ये पॉइंट ऑफ मिनिमा निकल के आ गया। वैसे ही दूसरा पॉइंट आप चेक कर लेते हैं, ये तो पहला पॉइंट पे मैं चेक कर लिया, at x is equals to कौन सा, माइनस थ्री, इस पे देख लेते हैं कि ये पॉइंट ऑफ मिनिमा है या पॉइंट ऑफ Maxima है, वो कैसे पता चलेगा, तो इसी वाले में पुट कर देते हैं उसको ही, तो डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर में मुझे पुट करना होगा क्या वैल्यू, माइनस थ्री, तो मैं पुट कर देता हूँ, तो two into minus three plus में फाइव, तो थ्री टू जा सिक्स और ये हो जाएगा माइनस में वन, माइनस वन आ गया। अब देखो इस बार प्लस वन आया था, इस बार माइनस में वन आ गया, निगेटिव में वैल्यू आ गया ना। तो अगर निगेटिव में वैल्यू ये आए तो कह सकते हैं कि ये पॉइंट ऑफ क्या है, ये point of x is equals to minus three is point of, कौन सा पॉइंट होगा मेरे दोस्त, पॉइंट ऑफ Maxima. अब हम लोग मिनिमा और Maxima निकाल चुके हैं। अब हम लोग देखते हैं कि मिनिमा और मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। तो पॉइंट ऑफ मिनिमा को पुट कर दो इस फंक्शन में तो मिनिमम वैल्यू आएगा, और Maxima को पॉइंट ऑफ Maxima को पुट कर दो तो मैक्सिमम वैल्यू देगा। तो मिनिमम निकालते हैं, minima M I N I M I U M, minimum value, ये कैसे निकलेगा, पॉइंट ऑफ मिनिमा को पुट करना पड़ेगा मुझे इस फंक्शन में। तो y is equals to point of minima कौन है, पॉइंट ऑफ मिनिमा मुझे आया है निकलकर माइनस टू, तो माइनस टू को मैं पुट कर दूं, ठीक है, तो माइनस टू का क्यूब डिवाइडेड बाई थ्री, अब प्लस में फाइव इंटू माइनस टू का square, five into minus two का स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू, प्लस में सिक्स इंटू माइनस टू। अब इसे सॉल्व करते हैं तो ये जाएगा एट माइनस में एट बाई थ्री और ये हो जाएगा टू। तो मैं थोड़ा स्पीड में सॉल्व करता हूँ, है ना। तो ये हो जाएगा फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, ये टू का स्क्वायरिंग करो तो टू का स्क्वायरिंग करो फोर आएगा, फोर में टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा टू ही, और टू फाइव जा टेन, और ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो six into two twelve minus में इन दोनों का एलसीएम सबका ले लेते हैं, एक मिनट थोड़ा इजी कर लेते हैं इसे, माइनस टू आएगा, minus eight by three minus में टू is equals to, ये इधर लेके जाते हैं तो माइनस सिक्स और एट सिक्स फोर्टीन, तो माइनस फोर्टीन बाई थ्री, ये हो जाएगा मिनिमम वैल्यू। अब ऐसे ही मैक्सिमम वैल्यू निकाल लेते हैं। Maxima, मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकल जाएगा, मैक्सिमम वैल्यू देखो मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालेंगे, मेरे पास क्या फंक्शन पड़ा हुआ है ये वाला, और Maxima पॉइंट ऑफ Maxima कौन आया है ये माइनस थ्री, माइनस थ्री को इस वाले में पुट कर दो, Maxima निकल के आ जाएगा। Maxima निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, y is equals to minus three का क्यूब डिवाइडेड बाई थ्री प्लस में फाइव इंटू माइनस थ्री का स्क्वायर डिवाइडेड बाई में टू और प्लस में सिक्स इंटू माइनस का थ्री। थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। देखो इसमें तीन को तीन होगा क्यूब करने का मतलब, इसमें एक तीन नीचे है तो एक तीन से एक तीन कैंसिल हो जाएगा, तीन का थ्री का सिर्फ क्यूब करो तो थ्री थ्री जा नाइन, कैसे निगेटिव में क्योंकि इसका क्यूब हो रहा है। यहाँ पर स्क्वायरिंग करते हैं तो थ्री थ्री जा नाइन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव प्लस में forty five divided by two. वैसे ही इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो सिक्स थ्री जा माइनस में एटीन। अब थोड़ा एलसीएम वेलसीएम ले लेते हैं, टू हो जाएगा और ये हो जाएगा, इन दोनों का अगर एक साथ मैं लेके जाऊं तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ये हो जाएगा forty five by two minus twenty seven. अब ये हो जाएगा क्या, forty five minus fifty four divided by two, minus कर दो, माइनस करेंगे तो ये माइनस हो क्या आएगा नाइन बाई टू, माइनस में नाइन डिवाइडेड बाई टू। देखो ये अप्रॉक्स जो है ना फोर पॉइंट फाइव आता है, अप्रॉक्स नहीं एग्जैक्ट फोर पॉइंट फाइव, माइनस में फोर पॉइंट फाइव। ये निकालोगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व और two zero, four point six, approximately minus four point six. तो ये देखो ये जो वैल्यू आया है माइनस में four point five, minus four point five और ये फोर पॉइंट सिक्स। तो ये हमें दिख रहा है कि अगर मान लो नंबर लाइन पे मैं रिप्रेजेंट करता हूँ तो बड़ा वैल्यू कौन मिलता है, मुझे बड़ा वैल्यू मिलेगा ये वाला, आ, ये माइनस फोर पॉइंट फाइव है और माइनस फोर पॉइंट सिक्स है। तो देखो y का वैल्यू ऐसा निकालो, ये नीचे की तरफ जाएंगे, यहाँ पे ओरिजिन, अगर नीचे की तरफ जाएंगे तो पहले मुझे कौन मिलेगा, पहले मुझे माइनस फोर पॉइंट फाइव, पहले मुझे मिलेगा माइनस फोर पॉइंट फाइव और उससे भी छोटा अगर मुझे मिलेगा माइनस फोर पॉइंट सिक्स। तो देखो मिनिमा वैल्यू निकालने गए थे, माइनस फोर पॉइंट सिक्स मिला जो कि कम है, और ज़्यादा कौन है, माइनस फोर पॉइंट फाइव। तो इस तरीके से चाहो तो मिनिमा और Maxima तुम निकाल सकते हो। तो मिनिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू निकालने का एक बार फिर से मैं रिवीजन करवा देता हूँ कि पहले फंक्शन को रखा रहेगा, फिर क्या करना है तुम्हें, फिर इस फंक्शन को डिफरेंशिएट करना है किसके टर्म में, डी वाई बाई एक्स के टर्म में। तो D Y by D x निकाल लो, sorry sorry D Y by D Y निकाल दिया हूँ, D Y by D x निकाल लो। और जैसे ही D Y by D x निकालोगे तो उसके बाद उस वैल्यू को जीरो के बराबर कर देना है। जीरो के बराबर करोगे तो तुम्हें दो को पॉइंट आएगा, दोनों या तो पॉइंट ऑफ Maxima है या फिर पॉइंट ऑफ मिनिमा है। उसको चेक करने के लिए D square by by D x square निकाल दो। जैसे ये निकालोगे तो इसमें इन दोनों वैल्यूज को फिर रख रख के चेक करोगे, अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आता है तो मिनिमा, अगर निगेटिव आता है तो Maxima, और जो वैल्यू आया है उसी वैल्यू को फिर बाद में इसमें पुट कर दो। अगर मिनिमा है, पॉइंट ऑफ मिनिमम निकल के बन चुका है वो, तो पॉइंट ऑफ मिनिमा को इसमें रखोगे तो ये मिनिमम वैल्यू देगा, Maxima पॉइंट ऑफ Maxima को रखोगे तो मैक्सिमम वैल्यू देगा। इस तरीके से तुम चाहो तो सॉल्व कर सकते हो। अब एक और क्वेश्चन मैं तुम्हें प्यारा सा करके दिखाता हूँ, बिल्कुल भागना मत, लास्ट तक अभी टिके रहना। ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा अलग है, इसलिए इसको देखना बहुत जरूरी है। इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है ना Physics में बहुत ज़्यादा बनता है, ये तो मैं बिल्कुल बच्चों वाला सवाल करा रहा हूँ, अच्छे अच्छे सवाल इस पर बनते हैं और यूज़ पड़ता है इसका, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, इसका यूज़ पड़ता है। तो देखते हैं हम लोग अगले सवाल को। अब देखो मैं सेकंड सवाल की बात करता हूँ। सेकंड सवाल देखना बहुत ही प्यारा लाया हूँ, छोटा सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा कंफ्यूजन तुम्हें करेगा, लेकिन क्वेश्चन आसान है। क्या है, मुझे ये दिया हुआ इस पर Maxima या मिनिमा इसका निकालना है कि Maxima वैल्यू कितना तक जाएगा और मिनिमा वैल्यू कहाँ तक आएगा, ये बताना मुझे। तो ये फंक्शन दिया हुआ है। सबसे पहला स्टेप मैंने क्या बताया था, D Y by D x निकाल लो। D Y by D x निकाल दूँ मैं तो D Y by D x अगर मैं इसका निकालने चलूँ तो इसका D Y by D x हो जाएगा फिफ्टी एक्स माइनस में टेन। इसे किसके बराबर करना है, D Y by D x को जीरो के बराबर करना है, तो मैं कर दिया जीरो के बराबर। तो मुझे जीरो के बराबर करने के बाद ये क्या मिलेगा, fifty x minus ten, sorry fifty x minus ten is equals to zero. यहाँ से मैं टेन ले लूँगा कॉमन, तो ये हो जाएगा five x minus one is equals to zero. तो यहाँ से आ जाएगा, इतना करने की जरूरत है क्या, नहीं, थोड़ा और सिंपल तरीके से करते हैं। Fifty x is equals to इधर जाएगा तो ये वाला इधर लेके आते हैं तो टेन हो जाएगा। एक्स का वैल्यू कितना, टेन बाई फिफ्टी, जीरो से जीरो कैंसिल, तो एक्स का वैल्यू कितना, one by five, one by five आ गया। अब मुझे चेक करना पड़ेगा कि ये पॉइंट ऑफ मिनिमा है या फिर पॉइंट ऑफ Maxima है। देखो एक ही पॉइंट आया, दो को पॉइंट नहीं आया इस बार, तो चेक कर लेते हैं ये पॉइंट ऑफ मिनिमा है या पॉइंट ऑफ Maxima है। तो कैसे चेक करेंगे, तो डबल डिफरेंशिएट करने के लिए मैंने बताया था D Y by D x पहले देख लेते हैं कितना आया है, क्या है फिफ्टी एक्स माइनस फिफ्टी एक्स माइनस में टेन। ऐसे एक बार और डिफ्रेंशिएट करना है, डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्टी ही। अब तो इसे रख कर चेक करने की भी जरूरत नहीं है, बोलोगे सर इसी पॉइंट को चेक करना था, उसमें तो रखने के लिए कोई जगह ही नहीं है, एक्स का वैल्यू ही नहीं बचा। तो एक्स का वैल्यू नहीं बचा तो ये बताओ मुझे D square y upon D x square का वैल्यू कैसा आया, पॉजिटिव आया या फिर नेगेटिव आया। चाहो तो इसको देखो ऐसे भी समझ सकते हो कि इसमें हम लोग रख सकते हैं कुछ ऐसा, फिफ्टी का मतलब हो गया फिफ्टी एक्स का पावर में जीरो। अब एक्स का वैल्यू तुम कुछ भी पुट करो उसके पावर में जीरो होगा तो वो वैल्यू वन ही हो जाएगा। इस वैल्यू को जब उसमें रखोगे तो वन ही आएगा। यानी कि ये कैसा वैल्यू आने वाला है, d square y upon D x square का, ये वैल्यू आया है पॉजिटिव में। पॉजिटिव में आया मतलब ये क्या है, पॉइंट ऑफ मिनिमा है। तो मुझे अगर मिनिमा निकालने के लिए बोला जाएगा तो मिनिमा मैं कैसे निकाल पाऊंगा, इस पॉइंट, ये कौन सा पॉइंट आया है, x equals to one by five. तो x equals to one by five जो आया था वो हमारा क्या आया था, पॉइंट ऑफ मिनिमा। तो इस वैल्यू को इसमें पुट कर दो, तो y में पुट कर देते हैं, y equals to twenty, twenty five into one by five का स्क्वायर माइनस में ten into one by five और प्लस में फाइव। इस वैल्यू को अब तुम चेक कर लो, इसे सॉल्व करके चेक कर लो कि क्या कुछ आता है। तो ये तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव कैंसिल और फाइव से टू बार में कैंसिल, तो वन माइनस टू प्लस में फाइव, ये हो जाएगा फाइव वन सिक्स माइनस टू, तो y is equals to four. यही हो जाएगा आंसर। ये जो होगा मिनिमा वैल्यू होगा, मिनिमम इतना ही वैल्यू आएगा, सबसे कम इतना ही वैल्यू आएगा। तो इस तरीके से चाहो तो पॉइंट ऑफ मिनिमा या फिर पॉइंट ऑफ Maxima तुम निकाल सकते हो। ये ऐसा फंक्शन था जिसके अंदर पॉइंट ऑफ Maxima निकालना पॉसिबल नहीं है, वहाँ कहीं पे भी d y by d x जो है जीरो नहीं हो रहा था एज ए Maxima, इसलिए इसमें d y by d x इसमें तुम्हें वो निकल कर नहीं आया है। तो इस तरीके से चाहो तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। अब वीडियो तुम्हें कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ताकि मैं अगर कोई इशू आ रहा हो तो मैं उसे इंप्रूव कर सकूँ। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।